सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को दबाईए वेलो गाईज वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल तरन्नुम्जिया देखिया आज एक और बहुत ही खुब्सूरस सा बहुत ही प्यारा सा गाईज मैं आपके लिए ये डिजाइन बना कर लाई हूँ पांच फंदों का मैंने ये वाला डिजाइन दिया है और तीन फंदों का यहाँ पर है एक उल्टा एक बीच में ये डिजाइन दिया है मैंने सीधा और एक उल्टा इधर देखें किस तरह से स्टार्ट होगा, किस तरह से बनाया जाएगा, चलिए से देखते हैं देखें पहला फंदा हम बिना बुना ही निकाल देंगे अब हमने क्या करना है, एक फंदा हमने यहाँ पर उल्टा बनाना है फिर एक फंदा यहाँ पर हमने सीधा बनाना है और सिधा फंदा देखे हम कैसे बनाएंगे यह वाला यह यहाँ पर यहाँ से हमने नहीं लेना है इस जगह से यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा देखे यह यहाँ यहां से हम सलाई इस जगा से लेंगे और इसको यहां से बुनाई कर देंगे और इस फंदे को निकाल देंगे फिर हम उनको आगे लाएंगे फिर एक फंदा हम यह उल्टा बनाएंगे फिर से उनको पीछे पहुचा कर देखें यहां पर हम इस फंदे को एक तू तीन तीन बा इस फंदे को इसका तीन बार राउंड लेकर इसको बुनाई कर देंगे फिर बीच में तीन फंदे सिथे एक दौह को तीन फिरसे यह पांच वह फंदा है देखे इसको फिर maximal इहां पर triple यह यहां पर आपको दिखाई दे रहा है, इसे यहां से बुन कर, सीधा बुनाई कर देंगे, फिर से उन आगे लेंगे, एक फंदा उल्टा, उन पीछे पहुचा कर, फिर से हमारा पांच फंद वाला डेजाइन, पहला फंदा टिपल राउंड लेकर हम बुनाई कर देंगे, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, फिर से टिपल राउंड आखरी जो पांच वा फंदा है, फिर उनको आगे लाएंगे, और यह यहां पर एक उल्टा फंदा, फिर उनको पीछे पहुचा कर, यह सीधा यहां बरसे लेंगे, बुनाई कर देंगे, फिर उनको आगे ल इस एक्सटा फंदय को हम निकाल लेंगे इसी तरह से तो अब येवाला फंदना जो हमने उल्टवनाईडा है सीधी सिलाई पर उसको हम सीधा बुनाईड़ा है पर जो फंदे हमने उल्टे बुनाई किये हैं सीधी सलाई पर उसको ही हमने सीधा बुना है उल्टी सलाई पर इस फंदे को खोल देंगे और बिना बुना इस सलाई पर उतार देंगे अब ये बीच में तीन फंदे हैं इन तीनों को उल्टा बुनाई कर देंगे देखिए ये पांचवा फंदा है इसको भी खोल कर बिना बुना उतार लेंगे फिर से हमारे ये दो उल्टे फंदे आए हैं यहाँ पर देखिए इसको सीधा बुनाई करेंगे जो उल्टे बुने थे हमने सीधी से लाए पर बीच में ये उल्टा है फिर से एक फंदा सीधा और फिर से इस वाले डिजाइन को उन आगे लाकर खोल देंगे इस फंदे को और इसको बुना ही नहीं करेंगे अगले तीन फंदे हम बुना ही करेंगे इसको भी खूल देंगे अब उन आगे पहुचा कर उल्टा वाला पंदा सीधा बुनेंगे फिर से ये उल्टा पंदा हमारा उनको आगे पहुचा आया देखे फिर से इस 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 को बिना बुना उता लिया फिर से उल्टा फंदा है इस सीधा यहां से पहुंचा है इस फंदे को बिना बुना उतारा तीन फंदे हम इस सीधे बुन देंगे एक दो तीन एक दो तीन यह एक्स्ट्रा फंदा इसको हम सीधा उनाई कर देंगे इस सीधा फंदा इक यह उल्टा फंदा फिर से यह यहां पर सीधा है अब इस फंदे को फिर से बिना बुना उतार लिया हमने फोर्थ रो है हमारी यह और उल्टी सलाई है उल्टी सलाई पर सिर्फ उनी फंदों को सीधा बनाएंगे जो हमने सीधी सलाई पर उल्टे बनाए है देखें फोर्थ रो भी हमारी कम्प्लेट हुई अब हम यह डिजाइन को बनाएंगे पहले हम यह एक्स्ट्रा फंदा फिर यह यहां पर उल्टा फंदा है फिर से यह सीधा फंदा आया यहां पर देखें अब यह वाला फंदा जो यह बड़ा वाला फंदा है इसको यहां निकाल देंगे और इन तीनों फंदों को इस सलाई पर लेकर यह लास्ट वाला फंदा भी पांच वाल निकाल देंगे अब इस वाले फंदे को यह एकदम आखीर में यहां लास्ट में ले लेंगे और इन तीनों फंदों को एक, दो, तीन इसी सलाई पर लेकर इस फंदे को लास्ट वाले को यहां इस टार्ट में ले लिया देश रहां से यह डिजाइन यहाँ पर आ गया अब यह उल्टा फंदा है यह यहां पर से लेंगे यहां देखिए दिखाई दे रहा है इसे इस फंदे को निकाल देंगे इन तीनों को इस सलाई पर लेकर यह लास्ट का भी निकाल देंगे और अब पहला वाला फंदा यहां लास्ट में लेकर इन तीनों को इसी सलाई पर लेंगे और यह लास्ट वाला यहां सिधा बुनाई कर दिया अब यह हमारे सिक्स राई है फिर उल्टी सलाई उसी तरह से बुनाई कर देंगे सीधे को सीधा बना देंगे और यहां पर यह पीछे फली बन गई है इनको सीधा बनाना है उल्टी सलाई पर एनको बनाना है अब रो सेविन है हमारी दूसरे ड़ डिजाइन हमारा तब बनेगा जब हम ये चार सलाईया बुनाई कर लेंगे तब हम दूसरे डिजाइन को स्टार्ट करेंगे तो एक उन्टी सलाई बुनकर लाएं हम अब ये हम सीधी सलाई बुन रहे हैं तो ये सेटन रो आई दूसरे डिजाइन की जिस तरह से डिजाइन है उसी तरह से अब हम ये रो कम्प्लेट कर लेंगे ये थर्ड रो आई है हमारे दूसरे डिजाइन की करेंगे देखें थर्ड रो हमारी कम्प्लीट हुई है यहाँ पर देख लेंगे आप जो यह हमारी यह फंदा है यह वाला इससे आप यहाँ पर गिन लेगे एक तू तीन और एक फंदा है हमारा चार अब यह चार पर हमारा कम्प्लीट हो गया है अब हम फिर से यह डिजाइन को बनाएंगे वही टिपल राउंड लेकर फोर्थ रॉपर हर फोर्थ रॉपर आप यह डिजाइन बना लेंगे एक, दो, तीन एक, दो, तीन एक, दो, तीन एक, दो, तीन तीन राउंड सलाईपर लेंगे आप इस उनके तब आप इस फंदे को बनाई कर देंगे एक, दो, तीन यह देखिए यह हमारी फेफ्ट रॉई है दूसरे डिजाइन की उल्टी सलाई है अब इस फंदे को हम खोल देंगे और बिना बुना ही उतार देंगे एक, दो, तीन इस फंदे को भी खोल देंगे और बिना बुना ही निकाल देंगे एक, यह देखिया इस द्रॉब भी कम्पिलेट हुई अब हमारा यह डिजाइन फिर से इसी तरह से हम चेंज कर देंगे जिस तरह से पहले किया है फंदे को चोमाता मिलाट बशुचा मिलाट इस तरह से आफ इस डिजाइन को बनाते जाएंगे पहले आप सीथी-सी अणिया बुनाई कर लेंगे सीथी उल्टी पूर्थ रोपर आप यह डिजाइन राउंड घुमाएंगे देकि अब इस फंदे को यहां से निकाला इन तीनों फंदों को इस दूसरी सलाई पर लिया और इस फंदे को भी निकाला लास्ट वाले को अब यह पहला वाला लास्ट बना देंगे और लास्ट वा रोड़ा चार पाँच देखिए डिजाइन बन गया और इस फंदा में यहां निकाल देंगे इन तीनों को इस सलाई पर लेंगे यह लास्ट वाला वी निकाल देंगे और इस कूल लेंगे यहां इन तीनों को यहां लेकर इस सलाई पर इस फंदे को यहां फर्स्ट पर ले लेंगे एक, दो, तेन, चार, पांच देखिए, यह दूसरा डेजाइन भी हमारा है, यहां पर इस तरह कम्प्लेट हो गया देखिए, अगर आपको मेरे डेजाइन पसंद आया हो, तो आप मुझे कमेंट्स करना ना भूले, और आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना भी ना भूले और देखिए, इस तरह से मैंने यह दूसरा डेजाइन आपको बताया है, आप उपर इसी तरह से बुनाई करेंगे, कुल्टी सलाई बुन लेंगे, आप एक सीधी बुन लेंगे, फिर एकुल्टी बुनेंगे, और फिर चौती सलाई पर टिपल राउंड से फिर से बना देंगे, और एकुल्टी सलाई बुनाई करने के बाद, फिर आप यह इसी तरह से डेजाइन को चेंज कर देंगे,